कि हम लोग को perfect square कैसे find करना है हम लोग यह जान रहे हैं यहां तक मैं बता चुकी थी perfect square अगर नहीं कि जान रहे होगे तो पहले वाले वीडियो को देख लेना अच्छे से एक बार उसके बाद ही आगे बनाना नहीं तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा ठीक है अब हम लोग को देखना है question number two give reason why the given number are not perfect square यह जितना भी number यह perfect square नहीं है लेकिन क्यों नहीं है यह reason पूछ रहा है ठीक है तो देखते हैं देखो यहां पास पूरा number दिया हुआ अब इसमें से यह हम लोग को बता दिया है कि यह जितना भी number है one two eight जितना भी number है वो perfect square नहीं ह number of zero देखो आप लोग कभी भी देखना कि अगर odd number zero है मतलब zero कितने times है three times है तो three odd number होता है अगर मालो four times होता तो वो even हो जाता तो यह क्या बोलते हैं आप लोग का perfect square होता लेकिन यहां पास three times zero है three times है मतलब कि odd है इसलिए perfect square नहीं होगा ठीक है zero is of zero in the end of the number so 12,000 is not perfect square अब यहां पास 790 यहां एक ही 0 है और one भी क्या होता है odd number यहां three times zero है यहां one times zero है यह भी odd number तो zero वाला को मैं एक side लिखती हूँ आप लोग के लिए 790 यह वन 16 यह वाला मतलब three times यहां पास भी 0 है और यहां पास भी one times zero है तो यह जितना भी odd times zero है इसलिए यह perfect square नहीं है reason में यही वाला reason को आप इसमें भी तीनों में लिख होगे ठीक है अब second number में आ जाते है इसी का 1227 जो बचा हुआ है उसमें तो 1227 the unit digit of perfect square is never 237 और 8 अगर आप ल 237 और 8 ठीक है 237 और 8 में अगर इंड हो रहा है कोई साभी number तो वो perfect square कभी भी नहीं बन सकता तो reason के यह लिख दो कि the unit digit of a perfect square is never 237 और 8 so 1227 is not a perfect square क्योंकि यहां इंड हुआ है 7 से इसलिए यह भी perfect square नहीं है यहां 2 से इंड हुआ है इसलिए perfect square नहीं है यहां 8 से इंड हुआ इसलिए यह भी perfect square नहीं है यहां 3 से इंड हुआ है इसलिए यह भी perfect square नहीं है यह सब यही वाला question है देखो यह वाला 1482 यह वाला 1482 1078 1078 8123 8123 complete हो दो question number 2 अब देखो question number 3 find out the number whose square are even number and whose square odd number ठीक है अब हम लोग को कौन साज किसका square even number और किसका square odd number है यह find करना है अब हम लोग सब को multiply करके check नहीं करेंगे मैं आप लोग को पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ देखने ना एक बार अच्छे से the perfect square of odd number are odd perfect square अगर odd number है जैसे कि one odd था तो उसका perfect square भी odd आया 3 odd था तो उसका perfect square भी odd यानि कि 9 आया दोनों ही 9 मतलब अगर हम लोग even number को multiply करेंगे 2 times तो even number आएगा और odd number को multiply करेंगे 2 times तो odd number आएगा same वही चीज़ यहां पूछ रहा है question number 3 में तो हम लोग को पता है 14 even number है जिसका pair बनता है वो क्या होता है even number जिसको हम लोग 2 से completely divide कर ले वो क्या है even number तो 14 even number है 608 even number है 11,288 even number है 4,010 even number है तो इतना even number को मैं एक साइड यहां लिख दी हूँ और जो odd number बचा इसमें इसमें odd number जो बचा उसको एक साइड लिख दी हूँ ठीक है अब उसमें आप लोग reason में लिख दोगे यहां पास reason में क्या लिख हो गया है we know that the square of even number are always even हम लोग को पता है कि जो even number होता है वो हमेसा even आप लोग चाहो तो 14 को 14 से multiply करके check कर सकते हो 14 को 14 से multiply करोगे तो 196 आएगा और 196 भी क्या है even number है समझ ले तौ आप लोग को करना है तो हम लोग पता है कि even number का multiplication मतलब की 14 को 14 से ही multiply करना है 608 को 608 से ही multiply करना है तो वो जो number हम लोग को मिलेगा वो क्या होगा even number ही मिलेगा तो यह हम लोग को पता है और वेशे ही odd में भी है the square of even number are always sorry the square of odd number are always odd number यानि कि जो जैसे कि 277 है, उसको 277 से ही multiply करोगे, तो जो answer मिलेगा वो odd ही आएगा, ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number 3 complete, अब question number 4 में क्या करना है, question number 4 भी वही है, 11 square यानि कि 11 को 11 से multiply किये, 11 को 11 से तो 121 आया, 101 को 101 से multiply किये, square है, इसलिए दो बार multiply किये तो ये आया, same वैसे ही देख लिए 0 बढ़ते गया है, 1 0 था, यहाँ 2, यहाँ 3, यहाँ 4, तो यहाँ कितना 0 आजाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, यहाँ 1, अब इसको भी multiply कर दोगे, यह आया जाएगा, वैसे ही इन दोनों को multiply करके, यहाँ लिख सकते हो, दो बार multiply करके, ठीक है, तो हम लोंका exercise 1.1 तो complete हो